हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका नया अध्याय त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग पढ़ना आरंभ करते हैं। पिछले अध्याय में आपने त्रिकोणमितीय अनुपातों के बारे में अध्ययन किया है। इस अध्याय में आप कुछ उन विधियों के बारे में अध्ययन करेंगे जिनमें त्रिकोणमिति का प्रयोग आपके आसपास के जीवन से जुड़ा होता है। त्रिकोणमिति एक प्राचीनतम विषय है जिसका अध्ययन पूरे जगत के विद्वान करते आए हैं। जैसा कि हम पिछले अध्याय में बता चुके हैं कि त्रिकोणमिति का आविष्कार इस बात को ध्यान में रखकर किया गया था कि इसकी खगोलिकी में आवश्यकता पड़ती है। तब से आज तक खगोलविद इसका प्रयोग पृथ्वी से ग्रहों और तारों की दूरियां परिकलित करने में करते आए हैं। त्रिकोणमिति का प्रयोग भूगोल और नौचालन में भी किया जाता है। त्रिकोणमिति के ज्ञान का प्रयोग मानचित्र बनाने और देशांतर यानी लॉन्गिट्यूड और अक्षांश लैटिट्यूड के सापेक्ष एक द्वीप की स्थिति ज्ञात करने में की जाती है। इस अध्याय में हम यह देखेंगे कि किस प्रकार वास्तव में मापन किए बिना ही त्रिकोणमिति का प्रयोग विभिन्न वस्तुओं की ऊंचाइयां और दूरियां ज्ञात करने में किया जाता है। आइए बच्चों, इस आकृति पर विचार करें। ये देखिए, इस आकृति में छात्र की आंख, ये छात्र है AE, इसकी आंख से मीनार के शिखर तक खींची गई रेखा AC, ये हमारा C है, AC को दृष्टि रेखा कहते हैं, लाइन ऑफ साइट। छात्र मीनार के शिखर की ओर देख रहा है। दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा से बने कोण, इस कोण को हम क्या कहते हैं? उन्नयन कोण। BAC को छात्र की आंख से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण, जिसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन कहा जाता है। ठीक है बच्चों, ये आप इस प्रकार दृष्टि रेखा प्रेषक की आंख के उस वस्तु के बिंदु को मिलाने वाली रेखा होती है जिसे प्रेषक देखता है।
देखे गए बिंदु का उन्नयन कोण उस स्थिति में दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है, जबकि देखा जा रहा बिंदु क्षैतिज स्तर से ऊपर होता है, अर्थात वह स्थिति जबकि वस्तु को देखने के लिए हमें अपना सिर उठाना होता है। आइए हम आकृति को पुनः देखें। यदि आप सही मायने में बिना मापे ही मीनार की ऊंचाई CD ज्ञात करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किस जानकारी की आवश्यकता होती है? इसके लिए निम्नलिखित तथ्यों का ज्ञान होना आवश्यक होता है। आइए देखते हैं कैसे। दूरी DE जहां छात्र मीनार के पाद बिंदु से इस दूरी पर खड़ा है, कुछ इस प्रकार था हमारा आकृति। दूरी DE जहां छात्र मीनार के पाद बिंदु से इस दूरी पर खड़ा है। दूसरा, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण BAC, ये उन्नयन कोण है BAC। और तीसरा, छात्र की ऊंचाई AE। यह मानकर कि ऊपर बताई गई तीनों जानकारियां हमें ज्ञात हैं, तो हम किस प्रकार मीनार की ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं। देखिए, आकृति में हम देख रहे हैं CD, CD बराबर है CB plus BD, यहाँ BD बराबर है AE जो कि छात्र की ऊंचाई है। BC ज्ञात करने के लिए हम कोण BAC या कोण A के त्रिकोणमिति अनुपातों का प्रयोग करेंगे। आइए देखते हैं। त्रिभुज ABC में भुजा BC ज्ञात कोण A के संबंध में सम्मुख भुजा है। यहाँ हम किन किन त्रिकोणमितीय अनुपातों का प्रयोग कर सकते हैं, इनमें से किसके दो मान हमें ज्ञात हैं और हमें किसका मान ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। tan A या cot A का प्रयोग करने से हमारी खोज का क्षेत्र कम हो जाता है, क्योंकि इन अनुपातों में AB और BC का प्रयोग होता है। अतः tan A बराबर है BC बटा AB या cot A बराबर है AB बटा BC, जिसे हल करने पर हमें BC प्राप्त हो जाएगा। BC और AE जोड़ने पर मीनार की ऊंचाई प्राप्त हो जाएगी। आइए अब हम कुछ उदाहरण हल करके अभी-अभी चर्चित किए गए प्रक्रम की व्याख्या करें।
पहला उदाहरण, धरती पर एक मीनार ऊर्ध्वाधर खड़ी है। धरती के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 15 मीटर दूर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। आइए पहले हम प्रश्न को निरूपित करने के लिए एक सरल आरेख बनाएं। यहाँ ए बी मीनार को निरूपित करती है, सी बी मीनार से बिंदु की दूरी पर है और कोण ए सी बी, कोण ए सी बी उन्नयन कोण है। हम मीनार की ऊंचाई अर्थात ए बी ज्ञात करना चाहते हैं और यहाँ ए सी बी एक त्रिभुज है जो बी पर समकोण है। आइए हम इसमें ए बी ज्ञात करेंगे और हमें कोण पता है 60 डिग्री है और ये दूरी पता है 15 है, तो ए बी बटा बी सी क्या हो जाएगा बच्चों, tan 60 डिग्री। ठीक है, आइए इसको हल करते हैं। प्रश्न हल करने के लिए हम त्रिकोणमितीय अनुपात tan 60 या cot 60 लेते हैं क्योंकि इस अनुपात में ए बी और बी सी दोनों होते हैं। अब tan 60 बराबर है ए बी बटा बी सी अर्थात वर्गमूल तीन बराबर है ए बी बटा पंद्रह, अर्थात ए बी बराबर हुआ पंद्रह गुना वर्गमूल तीन। अतः मीनार की ऊंचाई हुई पंद्रह गुना वर्गमूल तीन मीटर। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा उदाहरण, एक बिजली मिस्त्री को एक पाँच मीटर ऊंचे खंभे पर आ गई खराबी की मरम्मत करनी है। मरम्मत का काम करने के लिए उसे खंभे के शिखर से एक दशमलव तीन मीटर नीचे एक बिंदु तक वह पहुंचना चाहती है। यहाँ तक पहुंचने के लिए प्रयुक्त सीढ़ी की लंबाई कितनी होनी चाहिए जिससे कि क्षैतिज से 60 डिग्री के कोण से झुकने पर वह अपेक्षित स्थिति तक पहुंच जाए। और यह भी बताइए कि खंभे का पाद बिंदु कितनी दूरी पर सीढ़ी के पाद बिंदु से होना चाहिए। यहाँ आप वर्गमूल तीन बराबर एक दशमलव सात तीन ले सकते हैं। आइए बच्चों देखते हैं इसको कैसे हल करेंगे। ये देखिए, आकृति में बिजली मिस्त्री का को खंभे एडी पर बिंदु बी तक पहुंचना है। ये देखिए, ये बिंदु बी तक इसको पहुंचना है और बीडी बराबर है BD बराबर है AD माइनस ए बी, जो बराबर है पाँच माइनस एक दशमलव तीन मीटर अर्थात तीन दशमलव सात मीटर। यहाँ BC CD को प्रकट करता है। हमें इसकी लंबाई अर्थात समकोण त्रिभुज BDC का कर्ण ज्ञात करना है। ये आपका कर्ण है BC और ये हमें उन्नयन कोण 60 डिग्री दिया हुआ है। अब देखिए, अब क्या आप ये बता सकते हैं कि हमें किस त्रिकोणमितीय अनुपात का प्रयोग करना चाहिए? यह त्रिकोणमितीय अनुपात साइन 60 डिग्री होना चाहिए। क्यों? क्योंकि BD बटा BC क्या होगा? साइन 60 डिग्री, और साइन 60 डिग्री तो हम जानते हैं वर्गमूल तीन बटा दो होता है। आइए इसको हल करते हैं। BD बटा BC हुआ साइन 60 डिग्री या तीन दशमलव सात बटा BC हुआ वर्गमूल तीन बटा दो, इसलिए BC बराबर हुआ तीन दशमलव सात गुना दो बटा वर्गमूल तीन। इसको हल करके हम पाएंगे ये बराबर होता है चार दशमलव दो आठ मीटर लगभग, अर्थात CD की लंबाई हुई चार दशमलव दो आठ मीटर होनी चाहिए। अब DC बटा BD कितना हुआ? कॉट सिक्सटी, जिसका हम मान जानते हैं एक बटा वर्गमूल तीन होता है, अर्थात DC हुआ तीन दशमलव सात बटा वर्गमूल तीन और हल करके हम पाते हैं ये बराबर होगा दो दशमलव एक चार मीटर लगभग। अतः उसे सीढ़ी के पाद को खंबे से दो दशमलव एक चार मीटर की दूरी पर रखना चाहिए। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक दशमलव पाँच लंबा एक प्रेषक एक चिमनी से अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर की दूरी पर है। उसकी आंखों से चिमनी के शिखर का उन्नयन कोण 45 डिग्री है। चिमनी की ऊंचाई बताइए। यहाँ देखिए ए बी चिमनी है, ए बी चिमनी है और सी डी प्रेषक है, ठीक है, और कोण ए डी ई, कोण ए डी ई 45 डिग्री है, उन्नयन कोण 45 डिग्री है। यहाँ ए डी ई एक त्रिभुज है जिसमें कोण ई समकोण है और हमें चिमनी की ऊंचाई ज्ञात करनी है। ये चिमनी की ऊंचाई ज्ञात करनी है। यहाँ हम जानते हैं ए बी बराबर है ए ई प्लस ई बी बराबर ए ई प्लस एक दशमलव पाँच मीटर और डी ई बराबर है सी बी जो है अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर, ठीक है। अब इसको हल करते हैं। ए ई ज्ञात करने के लिए हमें एक ऐसा त्रिकोणमितीय अनुपात लेना चाहिए जिसमें ए ई और डी ई दोनों हों। इसके लिए आइए हम उन्नयन कोण का टेंजेंट लें।
अब टेंजेंट tan 45 degree बराबर होता है ए ई बटा टी ई, अर्थात tan 45 degree का हम मान जानते हैं होता है एक, एक बराबर है ए ई बटा अट्ठाईस दशमलव पाँच और तिरछी गुना करके हम पाते हैं ए ई बराबर होगा अट्ठाईस दशमलव पाँच मीटर। अतः चिमनी की ऊंचाई ए बी बराबर होगी अट्ठाईस दशमलव पाँच प्लस एक दशमलव पाँच मीटर, जो है तीस मीटर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। आपकी प्रश्नावली नौ दशमलव एक का पहला प्रश्न। सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि पर सीधे लगे खंभे के शिखर से बंधा हुआ है। यदि भूमि स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का हो तो खंभे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। कुछ इस प्रकार से आकृति बना लेते हैं। बी एक समकोण है, ये आपकी डोर है और यहाँ एक कलाकार ये ऊपर चढ़ रहा है और ये कोण हमारी है 30 डिग्री। ठीक है, हमें ज्ञात करना है ए बी, तो हम त्रिभुज ए बी सी में ए बी बटा ए सी बराबर होगा, क्या होगा? ए बी बटा ए सी क्या होगा बच्चों? साइन 30 डिग्री। ए बी हमें 20 मीटर लंबी डोर, तो ये 20 मीटर दे रखी है, हम इसका मान रख देते हैं। ए बी हमें ज्ञात करना है बटा 20 बराबर है साइन 30 का मान होता है एक बटा दो। इस प्रकार ए बी हो जाएगा बीस बटा दो यानी कि 10 मीटर। ठीक है बच्चों, इस प्रकार हमने खंबे की ऊंचाई ज्ञात की जो 10 मीटर है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न करते हैं। आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन से छूने लगता है और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पेड़ का शिखर जमीन को छूता है 8 मीटर है। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। पहले हम इसकी आकृति बना लेते हैं।
माना ए सी पेड़ है, हम इसको ले लेते हैं ए और सी। पेड़ हम मान लेते हैं यहाँ इस बिंदु पे टूटा है और इसको हम मान लेते हैं बी, और टूट करके पेड़ ऐसे गिरा है तो ये हो गया हमारा ए डैश। अब देखिए ये हमारा इस तरीके से पेड़ था और जो टूट करके ऐसे गिरा है, ठीक है। तो माना ए सी पेड़ है और ए बी पेड़ के टूटने से पहले की स्थिति है और ए डैश बी पेड़ टूटने के बाद की स्थिति है। हम देखते हैं कि त्रिभुज ए डैश बी सी में ये हमें मान पता है कितना है, 30 डिग्री, ठीक है। tan 30 डिग्री बराबर होगा बी सी बटा ए डैश सी, ठीक है। और ये हमें दे रखा है 8 मीटर है, तो हमने लिखा tan 30 का मान कितना है, एक बटा वर्गमूल तीन बराबर हुआ बी सी बटा आठ। तिरछी गुना करके हम पाते हैं बी सी बराबर होगा आठ बटा वर्गमूल तीन। तथा कॉस 30 डिग्री हमें कैसे पता लगाना है पूरा पेड़, ए बी जो बी ए डैश के बराबर है और बी सी भी हमें निकालना है। अब देखिए कॉस 30 डिग्री बराबर होगा ए डैश सी बटा ए डैश बी। इसका मतलब कॉस 30 डिग्री कितना होता है, वर्गमूल तीन बटा दो, जो बराबर हुआ ए डैश सी बटा ए डैश बी के, मतलब आठ बटा ए डैश बी के। तिरछी गुना करके हम पाते हैं ए डैश बी बराबर होगा सोलह बटा वर्गमूल तीन के। अब देखिए हमें चाहिए पूरे पेड़ की लंबाई, हम इसको आगे हल करते हैं। पेड़ की ऊंचाई ए सी बराबर है A B plus B C. A B किसके बराबर है, ए डैश बी, क्योंकि वही हिस्सा टूट के गिरा है, प्लस बी सी। ये हम निकाल चुके हैं सोलह बटा वर्गमूल तीन प्लस बी सी कितना निकला था, आठ बटा वर्गमूल तीन। सोलह और आठ हो गया चौबीस, चौबीस बटा वर्गमूल तीन। इसको हल करके हम पाएंगे चौबीस गुना वर्गमूल तीन बटा तीन, तीन से चौबीस कट जाएगा और हमें मिलेगा आठ वर्गमूल तीन मीटर। इसलिए पेड़ की ऊंचाई कितनी होगी, आठ वर्गमूल तीन मीटर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। माना ए बी एक मीनार है इस प्रकार, और सी पाद बिंदु से 30 मीटर दूरी पे है।
और कितनी हमारे पास उन्नयन कोण कितनी है? 30 डिग्री। तो इस प्रकार त्रिभुज ए बी सी में जहाँ बी समकोण है, हमें मिलेगा ए बी बटा बी सी। क्या होगा? tan 30 degree A B बटा 30, ये 30 मीटर हमें दिया हुआ है, बराबर है tan 30 degree का मान है एक बटा वर्गमूल तीन। इस प्रकार ए बी होगा 30 बटा वर्गमूल तीन और इसको हल करके हम पाते हैं 30 गुना वर्गमूल तीन बटा तीन और ये हमारे पास आया 10 गुना वर्गमूल तीन, इसलिए मीनार की ऊंचाई हुई 10 गुना वर्गमूल तीन मीटर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। पतंग में लगी डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बांध दिया गया है। भूमि के साथ डोरी का झुकाव 60 डिग्री है। यह मानकर कि डोरी में कोई ढील नहीं है, डोरी की लंबाई ज्ञात कीजिए। माना के पतंग है, ऐसे बना लेते हैं आकृति। ये देखिए, ये हमारी यहाँ पे पतंग है, के पतंग है और P एक बिंदु है, ये L है और हमें ये पता है कितना मान है यहाँ पे उन्नयन कोण का 60 डिग्री। और कितनी ऊंचाई पे उड़ रही है हमारी पतंग? 60 मीटर। ठीक है, तो त्रिभुज के एल पी में के एल बटा के पी क्या होगा? साइन 60 डिग्री। तो 60 बटा के पी बराबर हुआ वर्गमूल तीन बटा दो के पी। इस प्रकार हमें मिला 120 बटा वर्गमूल तीन। इसको हम दोबारा से वर्गमूल तीन बटा वर्गमूल तीन से गुना करेंगे तो हमें मिलेगा 120 वर्गमूल तीन बटा तीन। अब देखिए तीन से हम इसको काट सकते हैं तो हमें क्या मिलेगा? 40 गुना वर्गमूल तीन मीटर। इसलिए डोरी की ऊंचाई हुई 40 गुना वर्गमूल तीन मीटर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः 45 डिग्री और 60 डिग्री हैं। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यहाँ माना कि बीसी एक भवन है।
BC एक भवन है और AB एक संचार मीनार है। इस प्रकार हमें कोण क्या दी हुई है? 45 डिग्री और 60 डिग्री। ठीक है बच्चों, और हमें क्या दिया हुआ है? भूमि के एक बिंदु से 20 मीटर ऊंचे भवन। हमें ये भवन है और इसकी ऊंचाई हमें दी हुई है। ठीक है, आइए माना BC भवन है और AB एक संचार मीनार है और त्रिभुज BCD में ये हमारा D बिंदु है। BCD में BC बटा DC कितना है? tan 45 डिग्री, जो हम जानते हैं एक के बराबर होता है। तो 20 बटा CD हुआ एक, यानी कि CD हो गया 20 मीटर, ये भी 20 मीटर आ जाएगा। और त्रिभुज ACD में AC बटा CD कितना होगा? tan 60 डिग्री। AC कितना है? AB plus BC, तो AB plus BC बटा CD कितना हुआ? वर्गमूल तीन, अथवा AB plus बीस बटा बीस बराबर हुआ वर्गमूल तीन। और हल करके हम पाते हैं AB बराबर होगा बीस गुना वर्गमूल तीन माइनस बीस। अब हम बीस को उभयनिष्ठ ले लेते हैं और हमें प्राप्त होगा AB बराबर बीस उभयनिष्ठ है वर्गमूल तीन माइनस एक मीटर। इस प्रकार संचार मीनार की ऊंचाई कितनी हुई बच्चों? बीस गुना वर्गमूल तीन माइनस एक मीटर। ठीक है, समझ में आया? आइए अब गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न, किसी मीनार के आधार से S और T की दूरियों पर स्थित दो बिंदुओं से मीनार की चोटी के उन्नयन कोण परस्पर पूरक हैं। सिद्ध कीजिए कि मीनार की ऊंचाई वर्गमूल S गुना T है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है बच्चों, जरूर अभ्यास कीजिएगा। प्रश्न दूसरा, एक समतल भूमि पर खड़ी मीनार की छाया की उस समय की लंबाई जब सूर्य का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, उस समय की लंबाई से 50 मीटर अधिक है जब सूर्य का उन्नयन कोण 60 डिग्री था। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न, एक ऊर्ध्वाधर मीनार एक क्षैतिज समतल पर खड़ी है तथा उस पर एच ऊंचाई का एक ऊर्ध्वाधर ध्वज दंड लगा हुआ है।
समतल के किसी बिंदु से ध्वज दंड के निचले और ऊपरी सिरों के उन्नयन कोण क्रमशः अल्फा और बीटा हैं। सिद्ध कीजिए कि मीनार की ऊंचाई h गुना tan अल्फा बटा tan beta minus tan alpha है। प्रश्न चार, तीस मीटर ऊंची एक मीनार की चोटी का उसी समतल भूमि पर खड़ी मीनार के आधार से उन्नयन कोण 60 डिग्री है तथा दूसरी मीनार की चोटी का पहली मीनार के आधार से उन्नयन कोण 30 डिग्री है। दोनों मीनारों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए तथा दूसरी मीनार की ऊंचाई भी ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, आइए अब हम सारांश देख लेते हैं। इस अध्याय में आपने निम्नलिखित तथ्यों का अध्ययन किया है। पहला, दृष्टि रेखा प्रेषक की आंख से प्रेषक द्वारा देखी गई वस्तु के बिंदु को मिलाने वाली रेखा होती है। दूसरा, देखी गई वस्तु का उन्नयन कोण दृष्टि रेखा और क्षैतिज रेखा से बना कोण होता है, जबकि यह क्षैतिज स्तर से ऊपर होता है, अर्थात वह स्थिति जबकि वस्तु को देखने के लिए हमें अपने सिर को ऊपर उठाना होता है। अगला, त्रिकोणमितीय अनुपातों की सहायता से किसी वस्तु की ऊंचाई या लंबाई या दो सुदूर वस्तुओं के बीच की दूरी ज्ञात की जा सकती है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।